हेलो खजवाट, हेलो जॉन्डू, हेलो टेनी भाई और बताओ का चल ले आज कल, कैसे हो तुम लोग बस कट रही है जिन्दिगी जैसे तैसे तू बताओ जॉन्डू का बात है अज पढ़ाई की चरम सीमा है दम पार करके रखे हो हाँ काएं की पढ़ाई जरूरी है तुम लोग की तरह हर दम खुमते रहेंगे तो एक दिन बकरी चरानी पड़ेगी हमको हाँ तो चरा ले ना, आखिर कुछ लोग करते हैं की नहीं मेनतवला काम इसको करने ही नहीं है एक नंबर का काम चोर है नहीं, दिखता भले हो लेकिन काम चोर नहीं है देखो कितनी मेनत से लगा हुआ है तो फिर तुमारे मुझ से करें कवर से ना करें तो कवर होता का है एक आदमी के बुक के कवर का तो ऐसे भी कुछ आता पता नहीं रहता है क्लास खाताम होते होते बुक के चीथले उड़ जाते है और तुम चाह करे हो अगर हम एक टो बुक लेनी हो हम पहले एक बुक पूरी पढ़ें उसके बाद उसको जज़ करें और फिर खरी दें हम तो ऐसे सुनी सुनाई बात बोल दिये तुम फालतू में तना भड़क रहे हो मामला गरम लग रहा है काया कुछ हुआ है का बहुत दिन से पढ़ने नहीं बैठा था आज मामे जबरदस्ती बैठाई है डाठी बाठी भी है क्या पहले दूड़ो गाली दी फिर एक थपड़ मारे फिर दूठो गाली दी पूरा सेंडविच बना के सजा दी है आज और तुम कितने दिन से बुग क्यमों दिखाई नहीं किये हो डेली पढ़ते है मगर तुमारा नंबर तो कोई हो रही कहा नहीं बतियाता है दिमाग बहुत है हमें बस पढ़ाई में थोड़ा कम लगाते हैं यही सही सा नंबर आता है अभी देख लिए रहे कितना दिमाग है एक सवाल का जवाब देना तो एक क्लास में बच्चे लोग को 5 true false वाला question टेस्ट में दिया जाता है यह डॉक्टर की तरह क्या लिख रहे हो सही से लिखो मालो यही 5 question है ऐसे कैसे माल लेयर कम से कम सही से लिखो तो फिर उसका भी जवाब देना पड़ेगा तुमें अच्छा ठीक है रहने दो हाँ तो टेस्ट में यह 5 सवाल दिया जाता है कोई भी बच्चा पांचो का पांचो सवाल सही नहीं किया है और एक से लेके 5 तक true false लिखने का जो sequence है वो सारे बच्चे का अलग-अलग है तो बता उस क्लास में maximum कितने student हो सकते हैं हैं यह कूँजी बात हुई यही बात लेके इतनी देर से हम परिशान है और तुम लोग बैटके कबसे हमारा ही सर खाय जा रहे हो इसका जवाब तो असान होना चीए बे हाँ तो बताओ न फिर देखो 5 सवाल दिया है एक सवाल करने का 2 option है या तो true या तो false अलग-अलग true-false के sequence या बनाया जा सकते है इन्हे में से कोई एक sequence होगा जिनमें पांचों के पांचों एंसर सही होगे और वो answer किसी student का नहीं है सही योग से सब तुमारी तरह है जोंडू चिबे तुम बोलो अब क्या सही answer किसी का नहीं है तो 32 में से एक माइनस कर दो maximum 31 बच्चे हो सकते हैं क्लास में से एक ज्यादा होगे और सबका sequence अलग-अलग होगा तो किसी एक का पूरा answer सही हो जाएगा और अगर 32 से भी ज्यादा हो गया तो इने में से कोई एक sequence रिपीट करेगा और क्या यह तो ठीक ही था बे बहुत tough तो नहीं था तुम इतने देर से क्या दिमाग लगा रहे थे कर के रहे थे अब नहीं बिना pen उठाए डंबरू और पर्स बना रहा था रुक रुको ऐसा नहीं जाना है पहले इसको दबाओ और बगल में घंटी शुला पते नहीं यहां घंटी होती ही की नहीं ठीक है नीचे नीचे जाओ घंटी खोजो और फिर उसको भी दबाओ 72 गंटे के चोटे से ब्रेक के बाद मैं फिल लोटूंगा